नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है अपने YouTube channel learn invest and earn में। मैं हूं आपका दोस्त अमित और आज के वीडियो में करेंगे NIFTY और BANK NIFTY का Index एनालिसिस। देखेंगे कुछ स्टॉक्स जहां पर हमें लगता है मोमेंटम बन सकता है। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं NIFTY से। तो जिन लोगों ने भी कल का वीडियो देखा था, होप सो आज उनको बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ होगा, क्योंकि जो जो लेवल्स हमने डिस्कस किए थे वो लेवल्स बड़े ही क्रिस्प थे और जैसे ही वो लेवल्स का एक ब्रेकडाउन आया है बहुत अच्छी मूवमेंट आई है। हमने कल के वीडियो में कहा था कि अगर 17,400 इस लेवल को अगर ब्रेकडाउन देता है NIFTY तो यहाँ से हमें 200 से 250 पॉइंट्स, 200 से 250 पॉइंट्स के आसपास की हमारी गिरावट दिख सकती है। अगर आज देखोगे तो आज का लो जो था ऑलमोस्ट 17,100 एंड एक मिनट देख लेता हूँ मैं, 17,119 था, मतलब रफली मैं कहूँगा कि 280 पॉइंट के आसपास यहाँ पर कैप्चर करने को मिले होंगे। हालांकि इतना पूरा प्रॉफिट नहीं कैप्चर करते आता है, मैं जानता हूँ, लेकिन तब भी आपने रफली 200 पॉइंट तो यहाँ पर आराम से कैप्चर किए होंगे अगर आपने प्रॉफिट को ट्रेल किया होगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि बहुत लोग मुझे पूछ रहे हैं कि अब यहाँ पर भी हम लोग सेल कर सकते हैं क्या। तो देखिए, कल एक चीज़ है, हमने यहाँ पर एक ट्रेंड लाइन बनाई थी, अगर आपने कल का वीडियो देखा था तो यहाँ ये एक इमीडिएट सपोर्ट बन सकता है। 17,219 के आसपास, 213 के आसपास क्लोज हुआ है NIFTY. और अगर मैं ओ आई डेटा देखूँ तो ओ आई डेटा जो अभी मुझे संकेत दे रहा है वो है हाईली ओवरसोल्ड, हाईली ओवरसोल्ड हो चुका है। तो मुझे लगता है NIFTY एक बार यहाँ से ज़रूर बाउंस बैक करने की कोशिश करेगा और इस कोशिश में मुझे लगता है एक बार 300 325 तक NIFTY बाउंस बैक कर सकता है। तो कल अगर आप NIFTY ट्रेड करते हैं तो सेल करने के लिए मैं कहूँगा जब तक ये अब 17,100 के लेवल को ब्रेक ना करे तो आप इसमें सेल मत कीजिए। और हालांकि उसके बाद भी जो डाउनफॉल मुझे फ़िलहाल के लिए नज़र आ रही है वो 17,000 एक बहुत बड़ा सपोर्ट एक्ट कर सकता है। अगर 17,000 ब्रेक करता है तो फिर 16,800 के लिए हम लोग प्ले करेंगे। लेकिन मैं पर्सनली यहाँ पर अब NIFTY में सेल का रिकमेंडेशन नहीं दूंगा क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ एक अच्छा खासा बाउंस बैक आ सकता है। तो बाउंस बैक के लिए प्ले करेंगे कल NIFTY में और आ, सेल अवॉइड करेंगे because आज काफ़ी अच्छी खासी सेलिंग आ चुकी है। ओ आई डेटा के बारे में हम लोग बात कर रहे थे तो ओ आई डेटा में अगर मैं जाके देखता हूँ तो यहाँ पर NIFTY जो प्लेस्ड है वो है 17,200 के आसपास। 17,200 पर अगर हम लोग पुट्स देखते हैं तो ऑलमोस्ट 27 लाख पुट के ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हुए हैं और 17,000 के आसपास ऑलमोस्ट 40 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हैं। 1700 17,100 जहाँ से आज मार्केट घूमा है वहाँ भी रफली 20 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हैं। तो मुझे लगता है एक बार यहाँ से बाउंस बैक करने की कोशिश करेगा। नीचे की तरफ मल्टीपल टाइम सपोर्ट है और हम लोग जो कल देख रहे थे कल के वीडियो में, इसमें भी हमें सेम चीज़ नज़र आ रही थी कि 400 ब्रेक करने के बाद एक 200 तक फुल स्पीड में आएगा, वो होते हुए नज़र आया है। तो यहाँ पर अगर ब्रेकडाउन आता है तो हर 100 पॉइंट पर ये एक बार रुकने की कोशिश करेगा। तो उतना मैं कहूँगा कि मक्खन वाला ट्रेड नहीं बन सकता है।
थोड़ा सा इसमें मशक्क़त करनी पड़ सकती है। हालांकि जब बाउंस बैक होगा तो बाउंस बैक में क्या है कि 17,300 के आसपास 35 लाख कॉन्ट्रैक्ट्स बैठे हुए हैं। यहाँ पर एक बार, यहाँ तक एक बार आपको लग सक, दिख सकता है NIFTY आते हुए। अगर इस लेवल को डिसाइसिवली क्रॉस करता है तो हल्का फुल्का शॉर्ट कवरिंग आएगी आपकी और वो आपको 17,400 तक ले जा सकती है। लेकिन मैं इमीडिएटली 17,400 नहीं कहूँगा, मुझे लगता है कि एक बार 300 तो जाने देते हैं 325 तक, और उसके बाद अगर वहाँ पर सस्टेन कर पाता है, वहाँ पर क्लोज देता है, तो फिर 400 के लिए हम लोग एक बार फिर से ट्रेड करेंगे। अब अगर मैं BANKNIFTY को देखूं तो BANKNIFTY ने आज बहुत अच्छे से यहाँ पर ट्रेड सेटअप बनाया था। अगर मैं छोटे टाइम फ्रेम पे लेके जाऊंगा आपको तो यहाँ पर आपको चीज़ें क्लियरली नज़र आएंगी। हमने एक ट्रेंड लाइन बनाई है ये ग्रीन कलर की, और ये ट्रेंड लाइन आज बहुत ही अच्छे से ऐड करते नजर आई है। ये ट्रेंड लाइन के पास खुला है, यहाँ पर इसने आज टॉप लगाया है और उसके बाद देखिए कंटिन्यूस कंसोलिडेट किया है 15 मिनट के चार्ट पर। 38,600 के लेवल को जैसे ही ब्रेकडाउन दिया है एकदम जोर से 200 पॉइंट आया है, फिर कंसोलिडेशन आया है, फिर एक बार ब्रेकडाउन आने के बाद फिर बहुत तेज़ी से चला गया है। तो यहाँ पर BANKNIFTY ने आपको आज पूरा पैसा कमाने का मौका दिया है। जिन लोगों को भी चार्ट समझ में आ रहे हैं उनके लिए आज स्क्रीन पर पूरी मंदी दिखी है, तो उनको आज यहाँ पर पैसा कमाने का मौका मिला है। अब BANKNIFTY में, BANKNIFTY भी थोड़ा सा ओवरसोल्ड है, हालांकि NIFTY ज़्यादा ओवरसोल्ड है, लेकिन मैं कहूँगा BANKNIFTY में भी अगर अभी आपको सेल करना है तो 37,800 को पहले ब्रेक होने दीजिए, उसके बाद ही हमें सेल करना है, उसके पहले हम लोग BANKNIFTY में सेल नहीं करेंगे। मैं वन डे के चार्ट पर लेके जाता हूँ, दिखाता हूँ कि अगर यहाँ से ब्रेकडाउन आता है तो हम कहाँ तक एक्सपेक्ट कर सकते हैं। 37,800 आज बहुत इंपॉर्टेंट लेवल हो गया है। आज का लो भी यहीं आसपास बैठा बैठा हुआ है। मुझे लगता है कि अगर ये लेवल ब्रेक करेगा तो एक बार आपको 37,500 टच करते नज़र आ सकता है। वो ट्रेंड लाइन ये अगर मैं एक्सटेंड करता हूँ देखिए तो एग्जैक्टली यहीं पर आते नज़र आती है। ये हमें इनिशियली देखिए यहाँ पर एक स्विंग टॉप बना हुआ था, यहीं से मार्केट घूमा था और वापसी के टाइम भी देखिए यहाँ पर रुका, नीचे आया, फिर एक बार ऊपर गया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट और क्रूशियल होने वाला है। अगर 800 ब्रेक करता है तो फिर आप 37,500 के लिए रेडी हो सकते हैं। हालांकि अगर मुझसे आप पूछोगे मैं क्या ट्रेड करूंगा, तो मैं यहां पर बाउंस बैक के लिए प्ले करने का ट्राई करूंगा कल BANKNIFTY में। कहां पर ट्रेड करना है, किस तरह से ट्रेड करना है, सबसे इंपॉर्टेंट रहने वाला है 38,200। यहां पर देखिए एक गैप बना था, ये गैप को ऑलरेडी फिल हो चुका है यहाँ पर। फिर यहाँ पर एक गैप बना है, इस गैप को अब रिसेंटली हम लोगों ने फिल किया। तो जितने भी गैप्स थे अब गैप सारे फिल होते नजर आ रहे हैं। तो मुझे लगता है एक बार 38,200 के ऊपर निकलता है, मात्र 200 पॉइंट के लिए आप यहाँ पर ऊपर के लिए प्ले कर सकते हो। 38,500 is going to act as an immediate resistance on your Bank Nifty. आज SBI के रिजल्ट्स काफ़ी अच्छे थे, तो SBI ने आज होल्ड करके रखा था, वरना BANKNIFTY आज NIFTY के साथ साथ बहुत तेज़ी से नीचे जाता। और बाद में SBI ने हालांकि गिव दे दिया, लेकिन स्टार्टिंग में उसने होल्ड करके रखा, जिसकी वजह से ही ये था। तो मैं कहूँगा BANK NIFTY और NIFTY दोनों ही कल बाउंस बैक के लिए प्ले करना है। यहाँ से शॉर्ट करने में रिस्क रिवॉर्ड आपके फेवर में नहीं जाएगा। अब आगे देखते हैं गोल्ड में किस तरह से नज़र आ रहा है। तो गोल्ड को पहले हम लोग वन डे चार्ट पे लेके जाते हैं, वन डे चार्ट पे देखते हैं। देखिए गोल्ड यहाँ पर हम बार बार कह रहे हैं जब तक ये लेवल को ब्रेक नहीं करता है 47,200 तब तक सेल नहीं करना है। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल है, जो लोग भी सेल के लिए सोच रहे हैं इसके बाद ही आप गोल्ड में सेल कीजिए। फिलहाल गोल्ड में मैं कोई ट्रेड नहीं कर रहा हूँ। क्रूड ऑयल में देखते हैं, crude oil all time high के पास थोड़ा आया है, थोड़ा सा ऑफ कोर्स यहाँ पर ये थोड़ा सा शांत हो जाने की कोशिश करेगा, कंसोलिडेट करेगा। अगर 7000 का लेवल ब्रेक करता है ऊपर की तरफ तो एक बहुत तेज़ी से यहाँ पर ऊपर 200 से 250 पॉइंट की तरफ जा सकता है। अब देखते हैं आज हमने जो स्टॉक दिए थे पावर ग्रिड, पावर ग्रिड में देखिए हमने यहाँ पर कहा था कि आज शॉर्ट करना है 209 के नीचे, ये आज लेवल आया ही नहीं तो यहाँ पर ट्रेड नहीं हुआ होगा। AU स्मॉल फाइनेंस बैंक हमने यहाँ पर प्रिएम्प्ट किया था, क्या किया था कि ऑलमोस्ट ट्रेंड लाइन के पास है, इन्वर्टेड कैंडल कैंडल बनी है, शूटिंग स्टार टाइप कैंडल बनी है और यहाँ पर देखिए अच्छा खासा ट्रेड बना है। तो जिसको जिसको प्रॉफिट हुआ है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं और इससे क्या होगा बाकी लोगों को मोटिवेशन मिलता है। एमएफएसएल यहाँ भी आज बहुत बढ़िया प्रॉफिट हुआ है। ये स्टॉक में मैंने आज ट्रेड किया था फ्यूचर्स में और बहुत बढ़िया से इसमें आज प्रॉफिट, सॉरी एयू बैंक में मैंने फ्यूचर में किया था, एमएफएसएल में मैंने कैश में किया था आज सेल। तो बहुत अच्छे से यहाँ पर प्रॉफिट होते हुए नजर आ रहा है। अब जो हमने स्टॉक शॉर्टलिस्ट किए हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के लिए, ये है टाटा मोटर्स। टाटा मोटर्स अगर देखोगे तो बहुत ही इंपॉर्टेंट लेवल के नीचे आ गया है, 500 के नीचे क्लोजिंग दी है और यहाँ पर अब एक ट्रेंड लाइन के नीचे आके नीचे आ रहा है। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर एक जो गिरावट है वो बढ़ सकती है। 492 के नीचे अगर आता है तो रिस्की प्लेयर्स यहाँ पर सेल कर सकते हैं और 490 के नीचे सेफ प्लेयर्स। मुझे लगता है 480 बहुत जल्दी आ जाएगा और अगर 480 के नीचे क्लोज देने की कोशिश करता है तो आप इसको कैरी फॉरवर्ड भी कर सकते हो। टाइटन्स हमारा सेकंड स्टॉक है, ये भी हम शॉर्ट के लिए ही सोच रहे हैं। अगर कल थोड़ा सा मार्केट वीक रहता है तो यहाँ पर सेलिंग करेंगे और सेलिंग कहाँ पे करना है, 2400 के नीचे। जब तक 2400 ब्रेक नहीं करता है सेलिंग नहीं करना है, क्योंकि जिस हिसाब से ये बन रहा है अब ये वापस से एक फॉल के लिए जा रहा है। मुझे लगता है कि एक बार ये जो ट्रेंड लाइन बनाई है हमने यहाँ तक एक बार टेस्ट कर सकता है। तो टाइटन हमारा सेकंड स्टॉक रहेगा। डिपेंड्स मार्केट किस हिसाब से रिएक्ट कर रहा है उस हिसाब से हम लोग सेल की पोजीशन लेंगे। ऐसा नहीं है कि मार्केट तेज़ी में है और हम लोग सेल कर रहे हैं, तो उस चीज़ का आपको ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। तीसरा स्टॉक जो मैंने शॉर्टलिस्ट किया है ये है कैनरा बैंक। कैनरा बैंक देखिए हमने पहले ही कहा था बजट के पहले कि पी एस यू के जो पी एस यू बैंक जो स्टॉक्स रहेंगे ये बहुत अच्छा रनअप दे सकते हैं। चाहे बैंक ऑफ बड़ौदा ले लीजिए, एस बी आई ले लीजिए, कैनरा बैंक। एस बी आई मैंने स्पेशली फोकस किया था, 480 के आसपास चल रहा था, 540 का हाई ऑलमोस्ट लग चुका है। तो यहाँ पर आपका 15-16 टका आसपास प्रॉफिट निकल चुका है, बुक कर लीजिए। और सेम चीज़ होती नजर आ रही है सारे पी एस यू बैंक्स में। तो मुझे लगता है एक बार जो ये टॉप है यहाँ तक आते हुए दिख सकता है कैनरा बैंक। तो कैनरा बैंक को कल हम लोग शॉर्ट करेंगे, 256 के नीचे अगर आता है तो हम लोग कैनरा बैंक को शॉर्ट करेंगे।
अगर आपको स्विंग करना है तो आप स्विंग भी कर सकते हो। कंडीशन ये है कि आप अपने स्टॉप लॉस को मेंटेन कीजिए और ट्रेल करते रहिए। अगर कल 250 के नीचे आ गया और वहीं पे क्लोज होता है तो फिर स्विंग के लिए लेके जाइए, वरना आप कल का कल ही प्रॉफिट बुक कर लेना। तो ये था हमारा आज का वीडियो स्टॉक्स और NIFTY Index एनालिसिस। अगर आपको अच्छा लगा तो जरूर लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना ना भूलें। Thanks for watching the video. Keep learning, keep investing and keep earning.